नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि प्रोटूसा सिरप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, प्रोटूसा सिरप को बच्चों को कैसे देना चाहिए, और प्रोटूसा सिरप की वज़से क्या साइड इफे उखी खांसी को ठीक करने के लिए और गले में खराश को ठीक करने के लिए किया जाता है, इसके अलावा प्रोटूसा सिरप सामान्य जुखाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से भी राहत दिलाती है, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख, नाक या गले में खुजरी होना, छींक आना और नाक बंध होना आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए भी प्रोटूसा सिरप का उप्योग किया जाता है, साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर बच्चों में प्रोटूसा सिरप की व वज़ से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं, जैसे मुँ में सूखापन, सिरदर्ध होना, भूप कम लगना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन अधिक आना, कब्ज होना, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना आदी साइड इफेक्स प्रोटूसा सिरप की वज और खाना खाने के बाद भी दिया जा सकता है। में दो बार लेने की सला दे सकते हैं। प्रोटूसा सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ बच्चों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको प्रोटूसा सिरप को बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेन प्रोटूसा सिरप का उप्योग केवल सूखी खासी होने पर किया जाता है। इसलिए बलगम वाली खासी होने पर प्रोटूसा सिरप को नहीं देना चाहिए। आपको प्रोटूसा सिरप को बच्चे को देने से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिला लेना चाहिए। और उस इसे बच्चों को प्रोटूसा सिरप को देना रेक्मेंडेड नहीं है और इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब क और अगर आपका प्रोटूसा सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं